बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़याज़ अहमद और आप देख रहे हैं फूड बाय फ़याज़। आज मैं बनाने जा रहा हूं मटर गोश्त। बहुत मज़े की रेसिपी है, न्यू स्टाइल में बनाऊंगा इंशाल्लाह, बहुत मज़ा आएगा आपको। तो चलिए शुरू करते हैं। मटर गोश्त बनाने के लिए हमें चाहिए जी चिकन। इसके बाद हमें चाहिए जी मटर। इनको मैंने तीन चार मिनट पानी में बॉईल कर लिया है। लहसुन का पेस्ट, इसमें अदरक नहीं डाल रहा मैं, सिर्फ लहसुन का पेस्ट है। इसमें मैंने दो अदद टमाटर काट लिए हैं, बारीक बारीक काट लिए हैं। साथ में चार अदद सब्ज़ मिर्च हैं। इसके बाद इसमें जाएगा प्याज, दो अदद प्याज मैंने लिए थे, इनको बारीक बारीक काट लिया है। मिसालों में इनमें जाएगा नमक, लाल मिर्च, खुश्क धनिया पाउडर, सफ़ेद ज़ीरा पाउडर, हल्दी पाउडर और काली मिर्च। सबसे पहले हम इसमें प्याज शामिल करेंगे। कुकिंग ऑयल मैंने गर्म होने के लिए खड़ा कर दिया था। प्याज हमारे गोल्डन हो चुके हैं। अब यहाँ पे हम थोड़ा सा इसके अंदर पानी डालेंगे। ये पानी हमने इसलिए डाला है कि हमारे प्याज जले नहीं, सब बराबर से गोल्डन हो जाएं। थोड़ा सा पानी डाला है हमने। उसके बाद हम शामिल करेंगे चिकन। चिकन के सफ़ेद होने का इंतज़ार करना है हमने। इसको अच्छे से हमने भून लेना है इसके अंदर। चिकन हमारा सफ़ेद हो चुका है, थोड़ा सा हमने फ्राई किया है दो मिनट। उसके बाद हम इसके अंदर लहसुन का पेस्ट शामिल करेंगे। इस स्टेज पे अगर हम इसमें लहसुन शामिल करेंगे तो इससे ये होगा कि चिकन की स्मेल नहीं आएगी। इसको भूनना है लहसुन को भी इसके अंदर। लहसुन हमारा इसमें फ्राई हो चुका है, हमारा चिकन भी अच्छे से फ्राई हो चुका है, प्याज हमारे नरम हो चुके हैं। अब हम यहाँ स्टेज पे हम इसके अंदर टमाटर शामिल करेंगे। टमाटर को मैंने बारीक बारीक काट लिया था। टमाटर इसमें शामिल करने के बाद हम इसे सिर्फ दो मिनट के लिए दम दे देंगे, सिर्फ दो मिनट के लिए। इससे ये होगा हमारे टमाटर जल्दी नरम हो जाएंगे। दो मिनट हो चुके हैं हमारे दम को। अब हमने दम खोल लिया। ये देखें जी टमाटर भी बिल्कुल, ये देखें टमाटर भी मिक्स हो गए हैं बिल्कुल।
इसको हिला लेंगे थोड़ा सा। हिलाने के बाद अब हम यहाँ पे हमारे जो मसाला जात हैं वो इसमें शामिल कर देंगे। मसाले हमने इसमें शामिल कर दिए हैं। अब हम मसालों को चिकन के साथ अच्छी तरह भून लेंगे। चिकन की हमने थोड़ी सी भुनाई कर ली है मसालों के अंदर। अब हम यहाँ पे मटर शामिल कर देंगे इसके अंदर। मटरों को भी अच्छे से भून लेना है चिकन के साथ। मुर्गी और मटरों की अच्छे से हमने भुनाई कर ली है। अब इस स्टेज पे चार से पाँच मिनट मैंने मटर डाल के फिर से भुनाई की है चिकन के अंदर। अब यहाँ पे हम पानी शामिल करेंगे थोड़ा सा। इससे ये होगा कि हमने जो प्याज और टमाटर डाले थे उनकी बहुत अच्छी ग्रेवी बन जाएगी। और अगर हमारे मुर्गी या मटर कच्चा होगा तो वो भी अच्छे से पक जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत प्यारी लुक बन गई है। अब हम इसको तीन से चार मिनट के लिए दम दे देंगे। ये जो सब्ज़ मिर्च हमने रखी थी वो शामिल करेंगे, फिर इसको दम देंगे। पाँच मिनट हमने दम दिया था, अब हम दम खोलते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही मज़े के हमारे चिकन मटर तैयार हो चुका है। मटर गोश्त, ये देखिए बहुत मज़े का मसाला बन गया इसका और बहुत ही प्यारी खुशबू आ रही है इससे। तो अब हम आपको डिश आउट करके दिखाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह जी, आज की हमारी रेसिपी मटर गोश्त तैयार हो चुकी है।
उम्मीद करता हूँ आज की मेरी ये रेसिपी मटर गोश्त आपको बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। इस तरह की मज़ीद रेसिपीज़ के लिए आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। अपनी ढेर सारी मोहब्बतों में, दुआओं में अपने भाई को याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।